लेडी जेंट जेंटलमेन आप सभी का स्वागत है आई के एफ एल में जिसका पूरा नाम है इंडिया के फालतु लोग आपको यहां पर बहुत सारे कलाकार मिलेंगे जो अपनी कलाकार प्रदसन करेंगे कोई नाचेगा तो कोई गाएगा तो कोई खाएगा खाना नहीं जू दो और है यह सिर्फ जो भी तालियों के आवाज बज़नी यह सिर्फ सारी पूरी एडिटिंग है तो बट्चा भी इस प्रोग्राम के जजज को बुलाने का तो हमारे पहले जज है मिस्टर टोनी मंडल जो रानु मंडल के छोटे वाही है तो हम वेलकम करते हैं उनका तो मै बता दू यह अमेरिका में रहते हैं और अगर कोई लड़की इन से साधी करना चाहती है तो उसे एक फोर्म फिल गरना पड़ेगा जिसका लिंक डिस्किप्शन में है यह है हमारे सेकेंड जज अब हमारे सेकेंड जज आपको इस्टेंट करके दिखाएंगे और बो इस्ट करते हैं और हम बुलाते हां हमारे फर्ड लस्ट जज को आय। अन्हें का हम वेलकम करते हैं इनकी उन्वर्ए हैं में FAR और आपको बता दू यह driver है तो और तो यह पैशे से ड्राइवक करना चाहती है तो उसका लिंक भी कि डिस्कृशन में बो आराम से चाहिए हिता करते हैंसे स्वस्टा लॉट करते हैं नेdepth करते हैं दिए सोरी है ऊर्य सोरी है इस पहले में क माता दूझ इनल 민हें प्रोग्राम पर और प्रटिव पर रूस और युक्रेयन का युद्ध चल रहा है जिसके बज़ेसे महोल बहुत ज्यादा खराब है और जिसके बजहेसे हम अंगाल ग्रेपर प्रोग्राम कर रहे हैं तो हमारे पास घरवार भी कुछ भी नहीं तो हमें खुले में हैं प्रोग्राम करना पड़ रह ना रहे हैं दिंचक पुजारी तो बताइए आपका नाम दिंचक पुजारी केसे रखा गया मैं दिंचक पुजा का छोटा बाई हूँ तो सुना ये गाना डिंचक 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 सेल्पी मैंने ले लिया मेरा नाम है दिंचक पुजारी तो देखा आपने दिंचक पुजारी का क्या टैलेंट तो मुझे पता है दिंचक पुजारी एक बहुत बड़े साइंटिस्ट बनेंगे तो हम आगे बढ़ते हैं जो भी नेक्ट आते हैं हमारे टोनी मंडल सर के लिए दो लाइन मेरी तरफ से तो अर्जी किया है एक राजा की बेटी को किसी ने छेलने की कर दिखता एक राजा की बेटी को किसी ने छेलने की कर दीखतअ और हमारे टोनि मंदल सर इसी ने पता वॉद्ग तो बाय साइब कैना में आपका मेरा नाम माइकल बाबाब है और मैं यहां डांस करने आया हूं सर मैं आपसे कुछ केना चाहता हूं हाँ बोलो क्या बात है तर बच्वन में बहुत चोटा था और जब मैं पेदा हुआ था मुझे चलना भी नहीं हता था कि अएज अएज पांठे बच्वन में सब चोटे होते हैं अरे फाग जो काम करना है वो काम कर 2 है इस मिल जिए मदिया मैं का अगा तुम अगा और ये फे हम देगा कि अगलते था अगलतेरा इस प्रॉस हाग लगा देगा तो इसी बात पर दो लाइन मिश्टर फेकु सर के लिए मेरी तरफ से तो और जी किया है सुनना सब लोगों को पता है इंडिया में है सबसे ज्यादा पूर और हमारे मिश्टर फेकु सबसे बड़े तो आप सभी के लिए खुसकवरी है जो हमारे सेकिंड जज़ जिनके साथ हादिशा हो गया था वो बापस आ चुके हैं हमारे बहुत ही अच्छी बात है तो हम स्वागत करते हैं उनका बापस तो बज़े ये तालिया आप निनका टेलिंट देखा नहीं था तो यह दो बारा एक खतरनाक इस्टंट करेंगे और एक ऐसा इस्टंट जिसको इस दुनिया में कोई भी नहीं कर सकता तो देखते हैं कौन सा इस्टंट करते हैं तो हमारी जो सेकिंड जते वो बापस खायल हो चुके हैं तो बहुत ज़्यादा मुस्किले होगी है और कोई बात नहीं हम बढ़ते हैं आगे जो भी नेश्ट परफॉर्मर आता है मेरा नाम है जादुगर काला काला मैं बोल नी सकता अच्छा अच्छा अबे वह जूटले सोरी सोरी मजाग था तो आप अपने क्या दिखाना चाहते हैं सोरी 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 क्या करना चाहते हैं मेरी उम्र 20 साल है अबे उम्र नहीं तू करना क्या चाहता है ओव मैं जादू दिखाऊंगा ओव एंट्रेस्टिंग चलो दिखाऊंग शक्ति देमा अब इतना भी दम मत लगा ओके सब अब मैं इस रश्ची को फूल बनाऊंगा ठीक है कि अधि प्यार अब कि यह कि अधिना बकवा जादू दिखा रहा हैं वे तु तूब साभ साप दिख रहा है वो जेब से पूल निकाला है तू ने और वो देख वह तेरी रस्थी ताभी जेब से बाहर निकल हुए अभे कहां से आया अभे तो अरे सर बस लाश्ट चांस आज दो सर एक लाश्ट चांस अभी ठीकए ठीक है चल दिखाव लाश्ट चांस अब देखना सर इस पीपे में ज़िए मैं इस बेहस नी काड़ के दूँगा जा दूसरे अबे, सोच ले, बस लाश्क चान से तेरको